मैं हूँ आपके साथ सोनाली तोमर और इस वक्त देरादुन से खबर है जहां विदान सबा के मौनसुन सत्र का पांचवा दिन आज सदन की कारेवाही लगातार जारी है और आपको बताते कि सदन की हंगामेदार शुरुवात हुई देरादुन से खबर आपको दिखा रहे हैं जहां सदन की कारेवाही जारी सदन में जारी है प्रश्मिकाल सदन की हंगामेदार शुरुवात हुई विदान सवा के मौनसुन सच्र का पाँच्वा दिन आज आपको बता दे कि सदन की हंगामेदार शरुवाथ हुई सभी विधायक अपने अपने छेत्र के सवाल उठा रहे हैं आज मौनसुन सच्र का पाँच्वा दिन सदन की कारवाही जारी सभी विधायक अपने अपने छेत्र के सवाल उठा रहे हैं आपको बता दे कि थोड़ी देर में सीएम पुषकर सिंग ठामी विधान सवा महुचेगे सदन की कारवाही जारी और आपको बता दे कि जोड़दार हंगामे के साथ सदन में शिरुवा थो इसको वापस ले जाने के मांग को लेकर के आज परदशन किया गया हमार साथ कुछ नहीं था प्रतिक प्रतिक है और गन्ना भी किसान का प्रतिक है कि सत्ता में बैटे वी लोगोंने किसानों की आयदुगना करने का वादा क्या था इसके साथ साथ किसानों की रिण मावधिकावी वादा क्या था लेकिन दोनों ही वादों पर सरकार खरी नहीं उतरी है और आज किसानों के हितों के पिप्टी तीन काले कानून जो है सत्ता में बैटे वी लोगों ने किसानों पर ठोपने का काम किया जिसका किसान पुर्जोर तरीके से विरूद करने है आज दिल्ली की सीमा पर किसान संगर्ष करने का काम करने है और इस संगर्ष में लगबग 600 किसानों की शाहदत हो गई है सरकार के कान पर जून तक नहीं रहेंग रही है इसलिए आज हमने सड़क से लेकर सदन तक जो है किसानों के आज को बुद्धे को लेकर के आज कौंग्रिस कारिस तक परस्ता हो जो है सदन के अंदर लाने का किसानों के मुद्धे पर जमकर केंदर और राज्य सरकार को गे रहे हैं और साथ तुनों ने बताया है कि आज ये सब्सक्राइब के तोरां कौंग्रस पार्टी कारेस तरूं को लेकर के आने वाली तो पूल में लाकर के सदन की जो पाच्वी दिन की कारवे हो काफी हंगा में सब्सक्राइब कर दोन और पर रहा हैं किसानों की कारेवाहि लेगा तार जारी है और सदन की कारेवाहि जोड़ार हंगामे के साथ शरवात हुई चाहेंगे कि सदन में मौनसुन सत्र की शुरुवात हो गई है और जोरदर हंगामे के साथ ये शुरुवात हुई पूरी जानकारी आप से जाना चाहेंगे कि वहां क्या देखने को मिल रहा है की पूरी सरुदों तुरुवात हुई। वह रोख भी लिए आ कि एक जो परवाल जो है जो परवाल शे विए बार्राभार टुग्षाप्टी लिए जगर हम एक जो थिन ऑपने की अंगर इसानल कहई है अंकेत आपके अवाज हम तक साफ नहीं पहुच रही है पुरी जोनकारिक लिए आपको बहुत वह शुक्री आंकेत बता दे कि विधान सभा के मौन्सोन सच्र का पांच्वा दिन आज है और सदन में शुरुवात जोरजार हंगामे के साथ हुई कारिवाई लगातार जारी है सभी विधायक अपने अपने छेत्रों के बारे में उन्होंने सवाल उठाया सदन के अंदर विधान सभा के मौन्सोन सच्र का पांच्वा दिन आज देहरादूं से खबर आपको दिखा रहे हैं और इस वक्त देहरादूं से एक और खबर जहां देशराज कर्णवाल ने उठाया गन्ने के बकाया भुक्तान का मुंदार सरकार से पूछा 2017 से अब तक किसानों की बकाया राशी गन्ना मंत्री यतिश्वरा अनंत ने रखा सरकार का पक्ष आपको बता दे कि शुगर मिलो पर अब भी करोरों रुपे का बकाया बाकी है और 2017 से 2018 में एक बालपूर जीनी मिल पर 74.58 करोर रुपे बाकी है वहीं 2018 से 2019 में एकबाल पूर जीनी मिल पर 104.74 बकाया है लक्सर मिल पर भी बकाया है 52 करोरों रुपे सरकार से पूछा 2017 से अब तक किसानों की बकाया राशी पंजाब में राजनियति घमासान के बेच कॉंग्रस प्रभारी हरिश्रावत का बयान दिया है उन्होंने कहा कि सलाहकार ने कहा है कि यह मेरा नीजि मामला है और यह मामला समाब्थ हो गया है दिया है पंजाब कॉंग्रस प्रभारी हरिश्रावत ने आगे कहा कि पंजाब में सब चीज़े ठीक से चल रही है चुनाव जब नस्देख होते हैं तो थोड़ी हल चल होती है इसका मतलब ये नहीं है कि सब कुछ समाने नहीं है उन्हें कह दिया ये मेरा नीजी मामुला है और मैं पहले से कुछ कहा है उन्हें ने जो कुछ कहा है और मैं समस्ता उसकी लाइट में अब वो मामला वहीं समाप्त हो गया है पंजाब में सब चीजें ठीक तरीके से चल लही है थोड़ा सा होता है चुनाव जम नस्दीक होते हैं तो थोड़ी हर्चर होती है लेकिन उस हलचल का अर्थ ये नहीं है कि सब कुछ शामानी नहीं है और अस वक्त टिहरे से खबर है चाहां चमबा रिशिकेश एनेच चूटने से मार्क हुआ बादित बता दे कि चमबा रिशिकेश नाशनल हाईवे टूटने से रास्ता भादित हो गया है लगातार मुसलाधार बारिश से फकोट के पास बंद हुआ राश्ट्रे राजमार जड़क की मरमत करने में लग सकता है काफी समयाप बता दे कि आल वेदर प्रोजेक्ट के तहत हुए कार्यों को लेकर सवाल भी उठे चिहरी से खबर जहां चमबा रिशिकेश नाशनल हाईवे टूटने से मार्क बंद हो गया है मुसलाधार बारिश से फ़कोट के पास बंद हुआ राश्ट्रे राजमार जैसे लोगों को दिक्कतों का साबना भी करना पड़ रहा है तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं जहां राजमार पूरा बादित होता हुआ नजर आ रहा है यह चमबार इशिकेश नाशनल हाईवे है जहां नाशनल हाईवे टूपने से मार्क बादित हो गया है बना रहे हैं कि तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं जहां मुसलाधार बारिश के वज़े से नाशनल हाईवे टूपते हुए नजर आ रहा है मुसलाधार बारिफ से फकोट के पास राष्ट्रे राजमार बंथ हो गया है तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहां चमबा रिशिकेश नैशनल हाईवे तूखने से बादित हो गया है पूरा रास्ता जिससे यातयात में भी लोगों को दिख्कत आ रहे हैं काफी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है वहीं सड़क की मनम्मत करने में अभी काफी समय लग सकता है जमबा दिशिकेश नैशनल हाईवे की ये तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहां नैशनल हाईवे टूट किया है देवप्रियाग पहाडों में लगातार हो रही बारिश के चलते जगा जगा सड़के फुसकरन से भादित हो रही है वही नाशनल हाईवे टूट पर देवप्रियाग के पास मलबा आने से बद्रिनाथ नाशनल हाईवे बंध हो गया है पुलेच्वारा सभी यात्रों को बारिश के चलते रात को लगातार मलबा गिरने से किसी भी प्रकार की दूरखटना से तहात बरतने के लिए यात्रों को सुरक्षि स्थान पर श्री नगर या देवप्रियाग में रोगने के सला दी गई है थाना प्रभारी देवप्रियाग महीपा सिंग रावत ने बताया कि लगातार बारिश होने के कारण रिशिकेश बद्रिनात मार्ग पर सकनीधार तोता घाटी कोडिया ला गुलर और सभी जो अन्यस्थान है उन पर मलबा और बोल्डर गिर रहे हैं यात्रियों को काफी दिक्कोतों का सामना करना पड़ सकता है जिसके वज़े से शाम साथ बज़े से सुबह च्छे बज़े तक मार्ग में ना आने की सला दी है कि कवर लगसर से जहां रेलवे के मुराद अबाद मंदल के नव नहीं उकता डियार एम अजय नंदन ने लगसर पहुंच गर लगसर रेलवे स्टेशन का निरिक्शन किया इसके बाद प्लैटफॉर्म पर पिछले दिनों कराए गए निर्मान कार्ड का भी निरिक्शन किया गया ततपश्चाज DRM ने ट्रैक ट्रॉली पर सवार होकर लगसर राइसी के बीच के करीब दो किलो मीटर तक रेलवे ट्रैक का बारी की से निरिक्शन किया आज करने इरिक्शन एक तो जांकारी लेने का फ़र स्टेशन के रफ्ताला भी निरिक्शन और दूसरा जो हमारे यह जो शुवर मिलना वहां पे ऐसे चेनी की दोडिंग हो सकती है रोड़के के भगवान पुर्षेत्र के जीडियान ग्रंट गाव के ग्रामीडों ने ग्राम प्रधान और ग्राम सचीप पर गंभी रारूप लगाते हुए परदर्शन किया है ग्रामीडों ने ग्राम प्रधान पर मन्रेगा में मजदूरी कराकर पैसे ना देने और पिछले 5 सालों में गाव में विकास कारें ना करवाने के आरोप लगाए हैं आरोप है कि प्रधान ने मजदूरों से मन्रेगा के तहट तलाब की खुदाई का काम कराने के दो साल बाद भी पैसा नहीं दिया है जिसको लेकर ग्रामीडों में भारी रोच देखने को मिला और हमारे सब जितने आदमी है जा जाग परिशान हो रहें आप देखिरों क्या इस्तिती है उदम सिंग नगर के ट्रांसजिट कैम ठाना छेत्र में रहने वाले एक व्यापारी के साथ साड़े पांच लाग की ठगी का मामला साबने आया है व्यापारी का कहना है कि उसने नेट के माध्यम से एक मोबाइल नमबर पर बात की थी दिल्ले से सूखा मला खरीद कर सप्लाई किया लेकिन छे दिन बाद भी जब कोई डिप्लाई नहीं आया तो राचेश द्वारा पतंचली के करमचारियों से संपरक सादा गया जिस पर पतंचली के करमचारियों पिरिट यूवक द्वारा अपने आपको ठगा मैसूस किया गया जिसके बाद उन्होंने नियाएं की गोहार लगाई फिलहाल पुलिस इस पूरे मामले की जांज में चुट गई है नरितार में पी एम जी एस वाई के तहट निर्मार्धिन देवी धूरा बसानी मोटर मार्ग खसता हाल हो चुकी है वही साथ गाउं को जोडने वाले लिंक मार्क इन दिनों इस कदर कीचर भर गया है कि स्कूली चातर चात्राओ सहेट ग्रामिडों को दिक्कतु का सामना करना पड़ रहा है अब ग्रामिडों ने आंदौलन शुरू कर दिया है ब्रसपतिवार को ग्रामिडों ने देवी धूरा में कीचर भरी सडक में धान लगा कर विरोच चताया बता दे की PMG SY के तहट देवी धूरा से बसानी मोटर मार्क के खराब हालत में सुधार ना होने से अब ग्रामिडों सडकों पर उतर आये हैं कई दिनों से विभाग्य अदिकारियों के जूटे आश्वासन से लोग काफी जादा परिशान हो गए हैं ही आवाए कि रोट का यहाल हुआ है मतलव आपर चलना बहुत मुष्खिल हो रहा हैं और हमारे अगर किसी को अमर cynश हो जा रही है तो इस पर लाना भी मुष्खिल उसको हम साधन से भी लाबाते हैं और बच्चे स्कूल पहें कि आ रहे हैं उनके स्कूल यानता है और इस वक्त डोई वाला से खबर साब ने आ रही है डोई वाले से खबर जारानी पोखरी में बड़ा हाथ साब रानी पोखरी को डोई वाला से जोडने वाला पुल तूटा जाखर नदी पर बना पुल तूट कर गिरा नीचे जाखर नदी पर बना पुल तूट गया है डोई वाला से खबर जहारानी पोखरी में बड़ा हाथ सा हो गया आपको बता दे कि रानी पोखरी को डोईवाला से जोडने वाला पूल तूट गया है जाख़र नदी पर बना पूल तूट कर नीचे गिर गया जाख़र नदी पर बना पूल तूट गया डोईवाला से खबर जहां रानी पोखरी में बड़ा हाथसा हुआ आपको वदा देखी रानी पोखरी और दोई वाला से जोडने वाला पुल टूट गया है जहां ये रानी पोखरी में ये बड़ा हसा उटा हुँआ नजर आ रहा है एक्स्क्लूजिव तस्वीरे आपको दिखा रहे है केनियूस के माध्यम से जहां रानी पोखरी को डोई वाला से जोडने वाला जो पुल है वो तोट कर नीचे गिर गया है जिसके बाद यहां पर स्थाने लोगों की घिर एक जुट हो गई एक्स्क्लूजिव तस्वीरे आपको दिखा रहे है केनियूस के माध्यम से जहां रानी पोखरी को डोई वाला से जोडने वाला पुल तोट कर नीचे गिर गया एक्स्क्ल्यूजिव तस्वीरे आपको दिखा रहे है के नियूस के माध्यम से यहां पुल तूटने के बाद इस्थाने लोग मौके पर एकजूट हो गए, लोगों की भीड एकजूट हो गई डोईवाला से खबर जहां जाखद नदी पर बना पुल तूटकर नीचे गिर गया बना पुल तूटकर नीचे गिरा तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं, एक्स्क्लिऊसिफ तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहां रानी पोकरी को डोईवाला से जोड़ने वाला पोई तूट गया और यहां रुकेंगे एक छोड़ से ब्रेक के लिए एक ज़लधा से हुँगे कोरोन अच्छो से दूर आप देख रहे हैं के नियोस खबरों का सार्थ ब्रेके बाद स्वागत थे आपका और डोई वाला सिखाबर है जहां रानी पोकरी में बड़ा हाथसा हुआ जाकर नदी पर बना पूल तूट कर गिरा नीचे जाकर नदी पर बना पूल टूट किया है बड़ा हाथसा हो गया है डोई वाला से खबर आपको दिखा रहे हैं जहां रानी पोकरी में बड़ा हाथसा देखने को मिला एक्स्क्लूजिव तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं जहां जाकर नदी पर बना पूल टूट किया है जिसके बाद स्थानी लोगों की भी एक जोट हो गई है एक्स्क्लूजिव तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं डोई वाला से जहां रानी पोखरी को डोई वाला से जोडने वाला पुल टूट गया है एक्स्क्लूसिव तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहां जाखर नदी पर बना पूल तूट कर नीचे गिर गया है एक्स्क्लूसिव तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं केमी उसके माध्यम से जहां रानी पोकरी को डोईवाला से जोडने वाला पूल तूट गया है दो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं पहली तस्वीर आपको दिखा रहे हैं डोई वाला से वही दूसरी तस्वीर आपको टिहरे से दिखा रहे हैं जहां पूल तूट गया है एक्स्क्लूजिव तस्वीर आपको दिखा रहे हैं दोनों तस्वीरे जहां पहली तस्वीर डोई तूट गया है जहां नाशनल हाइवे टूट गया है जिससे रास्ता जो है बादित हो गया है लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है टिहरी में भी दो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं एक्स्क्लूजिव तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं पहली तस्वीर डोई वाला से जोडने वाला जो पुल था वो तूट कर नीचे गिर गया है तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे सम्भाद अतार राजकुमार अगरवाल हमारे साथ जोड़ चूपे रऄ जाता है सब्सक्राइब तो बड़ी संख्या में लोग यहां पर इसमें डर गए हैं बहुत सब्सक्राइब के रोड़ पर है उधार की तरह की जवान यहां पर है आर्मी को बुलाया गया है इसानी पर्सासन मित्री में लगातार यहां पर फोज रही है क्योंकि मुख्यपूल है रिचिगेज और देर्दुन के बीचे यह मुख्यपूल है हाईवेगा पूल है तूट के गिर जाना कहिना कई बड़े सवाल खरी करता है लोग में दुमाने अब पूल करने कराम हुआ था था अंदेशन जताया जारा की फूल कंजूर हो रहा है उसको लेकर भी पर्सासन की निगाया पूल बड़ी हाला कि इस अब बनाने का यहां पर आदेश जारी हो गए लेकिन तो कि फूल मुख्य पूल है तमाम गारिया यहां पर बिर चलती है लोगों की जान तो नहीं गई लेकिन तीन गारिया पूल से गिरी है और सेखड़ों की संख्या में गारिया दोनों की तरफ खड़ी हो गई है जी राजकुमार इस पूरी जान करे के लिए आपको बहुत वह शुक्री आपको बता देए कि रानी पोखरी में बड़ा हाथसा से जोडने वाला पूल तूट गया है जिसके बाद इस्थानिय लोग मौके पर पहुंचे और पूरे चेतर में हड़कम्प मच गया है और इस वक्त बड़ी खबर आपको दिखा रहे है जहां देरा दुन मौके मंत्री पुषकर सिंग थामी पहुंचे विधान सबा देरा दुन से आपको खबर दिखा रहे है जहां मौके मंत्री पुषकर सिंग थामी विधान सबा पहुंचे है सदन की कारवाही में मौके मंत पु blossom नामि गोवजी सोव पहुंच ci क्यों मेन दिलो चला मुख्य मंद्री पुष्कर सिंघ ठामि में विथान सल मा पूंच याप बताले की विदान सभा आप परद्म वाउचे हैं प्रतिवां में पहुचे अपो दहले कि आज पाट कि मुक्षे रंसवन से ले करके खंगामा हो रहा है विधान सभा में वही मुख्य मंत्री पुश्कर सिंग ठामी विधान सभा पहुंचे हैं कि खबरोतरा खर्ण में फिलाल इतना ही बाके की तमाम खबरों को जानने के लिए आप देखते रहें के नियोज इंडिया आप देख रहे हैं के नियोज खबरों का सार्थी नमस्कार उतरा खंड में चल रहे विकास कारें को मिलेगी अब नई गती सड़क निर्मान के लिए केंद्र सरकार से मिली तेरा सो करोड रुपे की सौगार वहीं देहरादून से तिहरी तक 35 किलो मीटर लंबी डबल लिंग सुरंग बनने का रास्था भी हुआ साफ ओनलाइन पढ़ाई को आसान बनाने के लिए उतराखंड सरकार प्रदेश के सभी राच्किय स्कूलों के कक्षा दस्मी और बार्वी में पढ़ने वाले चात्र चात्राओं को निशुलक मोबाईल टैबलेट देगी इन मोबाईल टैबलेट्स में सभी प्रकार की शिक्षन सामगरी पहले से उपलब्द रहेगी जिससे उन्हें पढ़ाई में सुभिधा होगी कर दो